मैं हूँ shobha_nandan। सभी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर को मेरी नमस्ते। और आज की हमारी रेसिपी है panchmeva paag। सबसे पहले कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच देसी घी डालकर गर्म कर लेंगे। घी के हल्का सा गर्म हो जाने के बाद आधा कप बादाम घी में डालकर बादाम का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक भून लेंगे। बादाम का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन आ चुका है। बादाम को कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेंगे। कढ़ाई में बचे हुए घी में आधा कप काजू डालकर काजू का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। काजू भी लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। काजू को कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेंगे। अब एक तिहाई कप गोंद लेकर थोड़ा-थोड़ा गोंद कढ़ाई में डालते जाएंगे और गोंद भूनते जाएंगे। गोंद को अच्छी तरीके से फूल जाने तक भून लेंगे। भूनते समय गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे। गोंद के भुन जाने के बाद गोंद को भी कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेंगे। बाकी के बचे हुए गोंद को भी सेम तरीके से भूनकर तैयार कर लिया है। गोंद को भूनते समय कढ़ाई में जो घी बचा हुआ है वो काफ़ी काला हो चुका था, उसको मैंने निकाल दिया है। उसकी जगह दूसरा घी डाल लेंगे। घी के हल्का सा गर्म हो जाने के बाद एक चौथाई कप Magaj डालकर Magaj का कलर भी लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक भून लेंगे। Magaj का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। Magaj को कढ़ाई से निकालकर बाउल में रख लेंगे। Magaj को भूनते समय जब चटकने की आवाज़ आने लगे तो समझ लेना कि Magaj अच्छी तरीके से भुन चुका है। कढ़ाई में एक कप मखाने डालकर भून लेंगे। मखाने के ऊपर जो ये काला पार्ट्स होता है इसको निकाल देंगे। मखाने को भूनने के लिए हमने और घी का इस्तेमाल नहीं किया है। कढ़ाई में जो थोड़ा बहुत घी लगा है उसी घी से मखाने भूनकर तैयार कर लेंगे। मखाने को भूनते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखेंगे, जिससे कि मखाने जले नहीं। मखाने के भुन जाने के बाद मखानों को भी कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेंगे। सभी ड्राई फ्रूट को भूनकर प्लेट में रख लिया है। सूखे नारियल को हमने नहीं भुना है, उसका इस्तेमाल हमें बिना भुने ही करना है। लेकिन अगर आप सूखे नारियल को भी भूनना चाहते हैं तो भून सकते हैं। मिक्सी का छोटा जार ले लेंगे। जार के अंदर गोंद डालकर एक पल्स में मिक्सी चलाते हुए गोंद को ग्राइंड कर लेंगे। एक पल्स से ज़्यादा मिक्सी को ना चलाएं, नहीं तो गोंद बिल्कुल पाउडर बन जाएगा। अगर आप हाथों से ही गोंद को क्रश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। गोंद को ग्राइंड करने के बाद गोंद के जो बड़े-बड़े पीस बचे हुए हैं उसे हाथों से क्रश कर लेंगे। गोंद को मिक्सी के जार में निकालकर प्लेट में रख लेंगे। सेम जार में मखानों को भी दरदरा पीस लेंगे। मखानों को भी अगर आप मोटा-मोटा पीसना चाहते हैं तो पीस सकते हैं, लेकिन बच्चे बड़े-बड़े पीसेस में मखाना खाना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैंने दरदरा पीस कर तैयार कर लिया है। काजू और बादाम को मैंने लंबाई में दो हिस्सों में काट लिया है। आपको जैसा पसंद है उस तरीके से बादाम और काजू काट लीजिए। सेम कढ़ाई का यूज करते हुए कढ़ाई में एक कप चीनी डाल देंगे। चीनी से आधी मात्रा में आधा कप पानी डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो पे रखते हुए बीच-बीच में चलाते हुए चीनी को मेल्ट कर लेंगे।
चीनी के अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाने के बाद दो मिनट के लिए चाशनी को पका लेंगे। उसके बाद चाशनी का तार चेक कर लेंगे। चाशनी का तार चेक करने के लिए उंगली और अंगूठे के बीच चाशनी लेंगे, चाशनी का तार चेक कर लेंगे। एक तार की चाशनी बन चुकी है। चाशनी के अंदर आधा कप बारीक कटा हुआ सूखा नारियल डालकर चाशनी के अंदर उबाल आने तक पका लेंगे। चाशनी में उबाल आने के बाद एक कप ग्राइंड करके रखा हुआ सूखा नारियल डालकर मिक्स कर लेंगे। ग्राइंड की जगह पर अगर आप नारियल को कद्दूकस करके यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब एक एक करके सभी ड्राई फ्रूट को कढ़ाई में डालकर मिक्स करते जाएंगे। ये प्रोसेस आपको बहुत ही जल्दी जल्दी करना है क्योंकि चाशनी बहुत ही जल्दी जमने लगती है। अगर चाशनी जम जाएगी तो बर्फ़ी को जमाने में परेशानी होगी, बर्फ़ी ठीक से जम नहीं पाएगी। बर्फ़ी को भी सेट करने के लिए घी लगाकर थाली पहले से ही ग्रीस करके रख लीजिए। थाली को ग्रीस करने में मुझे थोड़ा सा टाइम लगा क्योंकि मैं शूट कर रही थी, उसकी वजह से बर्फ़ी ठीक से जम नहीं पाई थी। बर्फ़ी को जमाने के लिए फिर से मैंने एक चौथाई कप पानी डालकर मिश्रण को पकाया था, उसके बाद जमाया था। लेकिन आप ये प्रोसेस बहुत ही जल्दी जल्दी करें। panchmeva paag बनाने में जो मिस्टेक मुझसे हुई थी वो मिस्टेक आपसे ना हो, इसलिए उस सूट को मैंने वीडियो से हटाया नहीं है, वीडियो में डाल लिया है। मिश्रण को दोबारा पकाने के बाद फिर से थाली को ग्रीस करके मिश्रण को जमने के लिए रख देंगे। मिश्रण के अच्छी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद मिश्रण को बर्फ़ी के पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस में कट करते समय एकदम शार्प चाकू का यूज़ करें क्योंकि ड्राई फ्रूट डले होने के कारण बर्फ़ी के पीसेस को कट करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। बर्फ़ी को पीसेस में कट करने के बाद सबसे पहले किनारे वाली बर्फ़ी को प्लेट से निकाल कर अलग करेंगे। उसके बाद बाकी के पीसेस भी इसी तरीके से अलग कर लेंगे। panchmeva paag बनाने की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई है, रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ फ्रेंड और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए। रेसिपी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट ज़रूर करें।